हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? और आप लोग की दुआ से मैं भी ठीक हूँ और आशा करती हूँ कि आप लोग भी अच्छे होंगे। तो आज मैं होली स्पेशल नमक पारे की recipe share करने जा रही हूँ आप लोगों से। तो ये आप वीडियो जो है एंड तक देखिएगा। और नमक पारे की जो recipe है ये बहुत ही खस्ता और बहुत ही फ्लॉपी बन के तैयार होगी। तो आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ नमक पारे की recipe. तो
नमक पारे की recipe बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो के करीब मैदा ले लिया है और मैदा को छान के ले लिया है मैंने। और यहाँ पे अजवाइन ले लिया है, अजवाइन को हाथों पे मसल लेंगे और यहाँ पे अजवाइन भी डाल दिया है मैंने। और आधा चम्मच के करीब या आप कहीं कह लीजिए स्वाद अनुसार आपको इसमें नमक भी डाल दिया है मैंने। और ऊपर से कुकिंग ऑयल डाल देंगे हम, ये Refined oil है, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं मोइन के लिए। तो यहाँ पे Refined oil डाल दिया है मैंने, नमक आधा चम्मच के करीब और अजवाइन ले लिया है छोटे चम्मच, आधा चम्मच के करीब। अब इसको क्या है, हाथों के सहारे हम सबको सभी सभी चीज़ों को मैदा में फेंट लेंगे और जो होगा उसके बाद से इसको हम मसल लेंगे। उसके बाद से इसको ऐसे बना लेना है बिल्कुल मतलब जो है एक लड्डू के जैसा ये बनने लगे। उसके बाद से इसमें मोइन जो है पड़ चुका है, ये लड्डू जैसा बनने लगे तो ये मोइन डाल दिया है मैंने इसमें। अब थोड़ा थोड़ा पानी लेकर इसको हम गूंद लेंगे। थोड़ा सख्त आटा हम गूनेंगे, जैसे कि पूरी वगैरह का आटा गूंदते हैं हम, तो पूरी कचौड़ी का वैसे हमें इसका डो तैयार कर लेना है मैदे का। और देखिए गाइस, ये जो है डो हमारा तैयार हो गया है। तो इसको जो है हम अभी थोड़ा सा रेस्ट पे रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए। तो यहाँ पे मैदे को गून के मैंने रख दिया है और पंद्रह से बीस मिनट के बाद से जो है चल रही हूँ मैं बनाने के प्रोसेस में नमक पारा। तो यहाँ पे मैं इसको बेल लूँगी और बेल के आप किसी भी शेप में इसको आप काट सकते हैं, डायमंड शेप में या जो है लंबाई आकार में, चौड़ाई में, जैसे भी ट्रायंगल में, जैसे भी आपको शेप देना है या आप मून आकार में जैसे भी आप देना चाहते हैं वैसे आप इसको काट के फ्राई कर सकते हैं गाइस। तो यहाँ पे जो है मैं काट के और इसको थोड़ा थोड़ा काट के इसको फ्राई करूँगी अभी। तो इसको बारीक बारीक से काट लेंगे हम। और उसके बाद से यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दिया है गाइस मैंने। तो कढ़ाई में Refined oil डाल दिया था मैंने और Refined oil जो है हमारा गर्म हो गया है। तो उसके बाद से इसको हम फ्राई कर लेंगे नमक पारे को। और मोइन आप गाइस ऐसे दीजिएगा जैसे कि मैदे में लड्डू जैसा बनने लगे। तो उसके बाद ही अब हल्का हल्का पानी डाल के मैदे को गूंदना है, जिससे कि हमारा जो नमकीन नमक पारा बन के तैयार होगा वो बहुत ही खस्ता बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे जो है मैं इसको फ्राई कर ले रही हूँ नमक पारे को।
मीडियम फ्लेम पे हमें फ्राई करना है गाइस। तो एक बार जो है मैंने निकाल लिया था फ्राई करके और ये दूसरी बार मैं डाल रही हूँ। अब जिस तरह से चाहे, जिस आकार का, जिस शेप का आपको चाहिए उस शेप का आप काट सकते हैं नम, नमक पारा। तो वहाँ पे थोड़ा सा मैंने छोटे आकार में काटा था और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लंबाई आकार में काटा है। तो इसको भी मैं फ्राई कर लूँगी। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके तीन लोइया मैंने बना लिया था मैदे की। तो दो लोइया का तो मैंने बना लिया नमक पारे, ये लास्ट मेरा बचा है। तो ये थोड़ा सा मैंने चाँद शेप में बना लिया है। तो इसके लिए आप कोई छोटा सा बोतल का ढक्कन वगैरह ले सकते हैं और ढक्कन से उसको काट के आप चाँद शेप में भी बना सकते हैं। तो ये मैंने ज़्यादा नहीं बनाया था, थोड़ी सी ही बनाया था मैंने। और ऐसे ही गाइस थोड़ा थोड़ा करके जो है आप इसको जो है काट के आप बना लेंगे इसको। तो इसको भी गाइस मैं थोड़ा थोड़ा करके काट लिया है सारा नमक पारा और इसको भी मैं फ्राई कर दूँगी। तो इसमें ज़्यादा जो है चाँद शेप का नहीं है, लंबाई शेप में ही है ज़्यादा, चार पाँच ही मैंने बनाया था। और उसके बाद से गाइस मैंने थोड़ा सा यहाँ पे बना दिए हैं अलग शेप में, थोड़ा सा मठरी के जैसा, तो वो भी तीन चार बना दिया है मैंने। और ये देखिए गाइस कितना अच्छा जो है नमक पारा जो है ये बन के तैयार हो गया है। तो ये नमक पारे की वीडियो आप लोगों को पसंद आई, आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।